हेलो गाइस, स्वागत है आप सभी का Adhiraj Classes के यूट्यूब चैनल पर। और गाइस, जैसा कि अभी आपकी सीरीज चल रही है इंग्लिश की, और उसमें हमारा टॉपिक चल रहा है अभी PREPOSITION का, ठीक है। देखिए, इंग्लिश के बारे में मैं आपको एक बात कहना चाहूँगा कि इंग्लिश एक ऐसा सब्जेक्ट है जिसमें कोई आपके डेफिनेट रूल्स नहीं होते, ठीक है। हमेशा उसके कोई ना कोई अपवाद मिलेंगे, और जब भी आप इंग्लिश के क्वेश्चंस करते हैं, ये आप तभी कर पाएंगे जब आप इसकी ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस करेंगे, ठीक है। प्रैक्टिस करने से क्या होता है, आपका कॉन्फिडेंस आता है और कई बार आपको मिलते जुलते क्वेश्चन आपको एग्जाम में भी मिल जाते हैं, ठीक है। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट किए आपका शुरू करता हूं आज के क्वेश्चंस को। फर्स्ट क्वेश्चन देखिए, it is ten o'clock dash my watch. It is ten o'clock dash my watch. क्या PREPOSITION आएगा यहाँ पे? टू, फ्रॉम, बाय, विद। तो एक एक करके हम इसको चेक करते हैं कि यहाँ पे क्या आ सकता है। तो टू का मतलब होता है को, यानी कि माय, मेरी जो घड़ी है उसको दस बजे हैं, या फ्रॉम मेरी घड़ी से दस बजे हैं, या बाय, बाय का मतलब होता है द्वारा, ठीक है, या मेरी घड़ी के द्वारा दस बजे हैं, या फिर मेरी घड़ी के साथ दस बजे हैं। तो जो यहाँ पे बेस्ट ऑप्शन है वो क्या होगा? यहाँ पे होगा ऑप्शन सी, मेरी घड़ी के द्वारा दस बजे हैं। जब भी कोई मशीन्स की हम बात करते हैं, ठीक है, और वो कोई कार्य करती है तो उसके पहले हम यूज करते हैं बाय का, ठीक है, बाय PREPOSITION का यूज किया जाता है। तो जो करेक्ट आंसर होगा यहाँ पे है आपका ऑप्शन सी, ठीक है। चलिए चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन, सेकंड क्वेश्चन पे। सेकंड है आपका, he was advised to abstain dash all alcoholic drinks, ठीक है, he was advised to abstain dash all alcoholic drinks. बाकी सबका तो मतलब आप समझ गए होंगे, एब्सटेन का मतलब होता है परहेज करना, ठीक है, एब्सटेन का मतलब होता है परहेज करना। तो अब हम देखते हैं कि ये जो हमारा फिल इन द ब्लैंक्स है, यहाँ पे क्या आपका जो बेस्ट ऑप्शन आ सकता है। कई बार आपको इस तरीके से मान लीजिए दो PREPOSITION ऐसे मिलेंगे कि ये भी आ सकता है और ये भी आ सकता है, तब हम वहां पे देखते हैं जो आपकी जो फ्रेजल वर्ब्स होती हैं, ठीक है, फ्रेजल वर्ब्स यानी कि वर्ब प्लस PREPOSITION, ये जो मिलके एक अलग ही इसका एक मीनिंग देती हैं, और इसी तरीके सेंटेंस, इसी तरीके जो क्वेश्चन होते हैं वो ज़्यादा आते हैं। तो देखते हैं यहाँ पे क्या आ सकता है। In, he was advised to abstain in, क्या इन आ सकता है? इन का मतलब होता है में, यानी कि तुम परहेज करो, अल्कोहलिक ड्रिंक में परहेज करो, तो ऐसा तो हो नहीं सकता। एट, एट का लगभग भी ये मिलता जुलता में ही होता है, तो ये भी नहीं आ सकता। फ्रॉम, फ्रॉम का मतलब होता है से, तुम्हारे को एडवाइस किया जाता है कि तुम परहेज करो किससे, ऑल अल्कोहलिक ड्रिंक से, तो ये एक हो सकता है, हम इसको कंसीडर कर सकते हैं। बाय यानी कि तुम अल्कोहलिक ड्रिंक के द्वारा परहेज करो, तो यहाँ पे जो करेक्ट ऑप्शन है क्या होगा, यहाँ पे आप समझ गए होंगे, ऑप्शन सी यहाँ पे सही होगा, he was advise to abstain from all alcoholic drinks, ठीक है, जो भी सारी अल्कोहलिक ड्रिंक है उससे आपको परहेज करना है, ये आपको एक एडवाइस किया जाता है, ठीक है। हालांकि एब्सटेन फ्रॉम ही आपकी फ्रेजल वर्ब बनती है जिसका मतलब होता है परहेज करना, ठीक है। चलिए चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन।
थर्ड क्वेश्चन पे। थर्ड क्वेश्चन से पहले आपके लिए एक जरूरी सूचना, जो भी बच्चे मेरे चैनल पे न्यू हैं आप मुझे अपना नेम लिख के इस नंबर पे मैसेज कर देना ताकि हम आपको अपने ब्रॉडकास्ट सिस्टम से जोड़ देंगे, ठीक है। और हाँ, आपको टेलीग्राम चैनल का लिंक भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया है, आप उसे भी ज्वाइन कर सकते हैं, ठीक है। चलिए थर्ड क्वेश्चन पे आ गए हम अपने। तो थर्ड क्वेश्चन आपसे पूछते हैं, take this medicine and you will get rid dash the bad cold, यानी कि तुम ये दवाई ले लो और इससे तुम्हें छुटकारा मिल जाएगा। रिड का मतलब होता है छुटकारा मिलना, ठीक है, द बैड कोल्ड। तो आपको बताना है यहाँ पे ब्लैंक्स में क्या आएगा। तो एक एक करके ऑप्शन को देखते हैं हम अपने। फर्स्ट है आपका फ्रॉम। फ्रॉम का मतलब होता है से, यानी कि तुम इस दवाई को ले लो, इससे तुम्हें फ्रॉम से द बैड कोल्ड जो भी है उससे छुटकारा मिल जाएगा। ओवर का मतलब होता है ऊपर, ठीक है, यानी कि जब दो चीजें एक दूसरे के टच में नहीं होती हैं, ठीक है, तो क्या ऐसा यहाँ पे कोई कंडीशन बनती है? नहीं, तो ये नहीं होगा। एट, एट का मतलब होता है में, तुम्हें कोल्ड में छुटकारा मिल जाएगा, तो ये भी नहीं हो सकता। ऑफ, ऑफ होती है आपकी एक रिलेटिव पोजीशन, ठीक है, यानी कि कभी हम कहते हैं कि एक चीज और उसको हम दूसरे के रेफरेंस में जब यूज करते हैं तो वहां पे हम इसको यूज करते हैं, इसका मतलब भी यहाँ पे होगा से। तो अब यहाँ पे दो चीजें बन रही हैं आपकी, एक तो ऑप्शन ए और है आपका ऑप्शन डी। तो क्या हो सकता है यहाँ पे, take this medicine and you will get rid dash the bad cold. तो यहाँ पे मैं आपको आंसर बताता हूं, यह है आपका ऑप्शन डी, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे जब भी आपकी रिलेटिव या रेफरेंस की बात होगी, किसी चीज से छुटकारा चाहिए आपको, ठीक है, तो वहां पे हम ऑफ का यूज करते हैं और आपकी फ्रेजल वर्ब भी यही होती है, रिड ऑफ, ठीक है। Take this medicine and you will get rid of the bad cold, ये पूछा भी गया है आपका एक एग्जाम में, ठीक है, तो आप इसको जरूर याद रखना। रिड ऑफ का मतलब होता है छुटकारा मिलना, ठीक है। चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन, फोर्थ क्वेश्चन पे। फोर्थ क्वेश्चन आपसे पूछते हैं, he was staying dash Nawada a big village dash Bihar. Bihar का एक डिस्ट्रिक्ट है नवादा या एक विलेज है, तो आपको बताना है इन दोनों ही फिल इन द ब्लैंक्स में क्या आएगा। तो अपने ऑप्शन से चेक करते हैं, फ्रॉम टू, तो he was staying from Nawada a big village to Bihar. Nawada से एक विलेज है बिहार को, वहां रहता था, तो ऐसा हो सकता है कि नवादा एक से बिहार तक एक विलेज हो, तो ये नहीं होगा। बी है फ्रॉम एट, नवादा से एक बिहार में एक विलेज है वहां रहता था, तो ऐसे भी नहीं कोई सेंटेंस बनता है। एट और इन, तो आपको मैंने बताया था इससे प्रीवियस वीडियो में, जो भी आपकी छोटी जगह होती हैं, ठीक है, उससे पहले हम क्या यूज करते हैं, एट का यूज करते हैं, ठीक है, और जितनी भी आपकी बड़ी प्लेसेस हैं, ठीक है, सिटीज के नाम हैं, उससे पहले हम यूज करते हैं इनका, ठीक है। तो ये कंडीशन यहां पे बनती है, he was staying at Nawada a big village in Bihar, ठीक है। एट जो है ये नवादा जो है ये बिहार के अंदर आता है, तो बिहार के कंपैरिजन में नवादा एक छोटी जगह है और बिहार एक बड़ी जगह है, तो वहां पर हम यूज करेंगे इनका, ठीक है। चलिए समझ में आया। तो यहाँ पे जो सही ऑप्शन है आपका ऑप्शन सी।
चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन, फिफ्थ क्वेश्चन पे। फिफ्थ है आपका he was, he has been unwell dash Saturday. ध्यान से समझना इस क्वेश्चन को, यहाँ पे बात हो रही है टाइम की बात हो रही है, तो यहाँ पे हम यूज करेंगे PREPOSITION ऑफ टाइम। ठीक है, PREPOSITION ऑफ टाइम यहाँ पे क्या यूज हो रहा है वो हम देखेंगे। तो देखिए ऑप्शन आपके हैं फॉर, ऑन, सिंस और इन। यानी कहने का मतलब यह है कि वो अनवेल है सैटरडे से, तो क्या आएगा यहाँ पे? फॉर आएगा, ऑन आएगा, सिंस आएगा या इन आएगा। तो देखिए फॉर और सिंस, इसको मैं अभी आपको थोड़ी देर में बताता हूँ। ऑन को समझिए, यानी कि वो सैटरडे पर अनवेल है, ठीक है, तो ये नहीं हो सकता। सैटरडे में अनवेल है, ये दोनों नहीं हो सकते। अब हम बात करते हैं फॉर और सिंस की। इन दोनों में से ही यहाँ पे कोई एक आएगा, क्योंकि यहाँ पे पॉइंट ऑफ टाइम की बात हो रही है, ठीक है, टाइम की बात हो रही है। तो अब हम एक एक करके इसको समझते हैं। देखिए जब भी हम बात करते हैं पीरियड ऑफ टाइम की, ठीक है, पीरियड ऑफ टाइम, ठीक है, जैसे कि 2 वीक्स, 3 वीक्स, 1 मंथ, ठीक है, 2 सेंचुरी, 1 सेंचुरी, ठीक है, ये एक पीरियड ऑफ टाइम है। और जब हम करते हैं पॉइंट ऑफ टाइम की बात, पॉइंट ऑफ टाइम का मतलब होता है 1 o'clock, 2 o'clock, Saturday, Monday, ठीक है, तो हम वहाँ पर यूज करते हैं आपका सिंस, ठीक है। हालाँकि जो आपका ऑन है वो भी यूज किया जाता है, जैसे कि डेज के नाम के पहले, लेकिन यहाँ पे जो कंडीशन बनती है वो पर वाली सिचुएशन नहीं है, यहाँ पे बनती है आपकी से वाली सिचुएशन। हैज बीन यहाँ पे यूज किया गया है, तो ऐसी कंडीशन में हैज बीन वाली कंडीशन में या तो आपका सिंस आएगा या फिर फोर आएगा, ठीक है। तो क्या आएगा यहाँ पे, यह है आपका एक पॉइंट ऑफ टाइम वाली सिचुएशन है, तो यहाँ पे हम यूज करेंगे सिंस का, ठीक है। He has been unwell since Saturday, ठीक है। और अगर मान लीजिए यहाँ पे मॉर्निंग होता तो तब भी हम सिंस ही यूज करते, क्योंकि मॉर्निंग भी जो होती है आपकी पॉइंट ऑफ टाइम है, ठीक है। और अगर पीरियड ऑफ टाइम होता, he has been unwell from sorry for 2 weeks, तो हम जो 2 वीक्स है ये आपका एक पीरियड ऑफ टाइम है, यानी कि ये एक शुरू भी हो रहा है और एक इसका एक एंड पॉइंट भी है, 2 वीक, तब हम यहाँ पे 4 का यूज करते हैं। समझ में आया आपको सिंस और 4 के लिए। चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन, सिक्स्थ क्वेश्चन पे। सिक्स्थ है आपका listen dash your teacher carefully, listen dash your teacher carefully. तो क्या आएगा यहाँ पे, ऑफ, फ्रॉम, विद या टू। तो देखिए मैंने आपको कहा है कि इंग्लिश में आप ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस कीजिए, बहुत कॉमन सा सेंटेंस है, आप यूज़ भी करते होंगे। लिसन क्या आएगा यहाँ पे, listen to your teacher carefully, ठीक है, टू PREPOSITION का यहाँ पे यूज होगा, ठीक है। चलिए चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे, आ गए हम अपने सेवंथ क्वेश्चन पे। ध्यान से समझना, काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, और शायद आप इसका करेक्ट आंसर दे भी पाएं और ना भी। तो देखिए क्वेश्चन क्या है, he is jealous dash me, he is jealous dash me. अब क्या आ सकता है यहाँ पे, फ्रॉम, फ्रॉम का मतलब होता है से, वो मुझसे जेलस है, बिल्कुल हो सकता है, कंसिडरेबल है, मान सकते हैं इसको। बाय, मेरे द्वारा जेलस है, तो क्या ऐसा हो सकता है कि वो मेरे द्वारा जेलस हुआ हो कि कोई मुझसे कह रहा है।
ऑफ, ऑफ होता है आपका एक रिलेटिव पोजीशन में कि वो मुझसे जेलस है, और इन वो मेरे में जेलस है। तो अब क्या यहाँ पे हो सकता है, आप जल्दी से करेक्ट आंसर बता दीजिए या सोच लीजिए। तो देखिए he is jealous dash me, jealous के बाद आता है आपका ऑफ, ठीक है, वह मुझसे जलता है, ठीक है। तो जेलस, जो जेलस के बाद आता है आपका ऑफ, क्योंकि यही आपके एक फ्रेजल वर्ब है, ठीक है, verb plus preposition, jealous of me, ठीक है। दोबारा सुन लीजिए, जेलस के बाद ऑफ यूज होगा, ठीक है। तो यहाँ पे आपका ऑप्शन सी सही है। चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन, एट्थ क्वेश्चन पे। एट्थ है आपका she has a passion dash dance and music, she has a passion dance and music. तो अगर मैं आपको इस सेंटेंस को एक बार और रीड करके बताता हूँ, शायद आप इसका आंसर दे पाओगे। उसका पैशन किस चीज़ के लिए है? डांस एंड म्यूजिक के लिए। तो क्या कंडीशन बन रही है यहाँ पे? के लिए। तो के लिए किसके लिए यूज होगा? तो यहाँ पे फोर का मतलब ही होता है के लिए, ठीक है। तो यहाँ पे जो करेक्ट आंसर है वो क्या हो जाएगा? ऑप्शन डी। समझ में आया? तो अपॉन, एट, इन तो होगा नहीं, डांस में या डांस के नीचे, तो ऐसी सिचुएशन तो यहाँ पे नहीं है। उसका पैशन किस चीज़ के लिए? डांस एंड म्यूजिक के लिए, ठीक है। तो ऑप्शन डी यहाँ पे सही होगा, ठीक है। चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे, चलते हैं नाइन्थ क्वेश्चन पे। He came dash sunset, he came dash sunset. तो देखिए क्या आएगा यहाँ पे, एट आएगा, ऑन आएगा, ऑफ आएगा, इन आएगा। तो देखिए यहाँ पर भी जो बात कर रहे हैं हम, वो हम यूज कर रहे हैं PREPOSITION ऑफ टाइम की बात कर रहे हैं हम, ठीक है। सनसेट, सनसेट आपका एक टाइम होता है, ठीक है, सूर्यास्त का समय, ठीक है। सनराइज, सनसेट, ये जितने भी टाइम होते हैं, या फिर हम कह लें parts of day, parts of day, उससे पहले हम PREPOSITION यूज करते हैं एट। ध्यान रखना, मैंने बता दिया है। He came at sunset, he came at sunrise, ठीक है। पार्ट्स ऑफ डे जो भी होते हैं उससे पहले हम एट PREPOSITION का यूज करते हैं, ठीक है। चलिए चलते हैं हम अपने नेक्स्ट क्वेश्चन, टेंथ क्वेश्चन पे। टेंथ है आपका I met him dash January, I met him dash January. क्या आएगा यहाँ पे? फोर आएगा, ऑफ आएगा, टू आएगा या फिर इन आएगा। तो मंथ का एक नाम है, ठीक है, और अगर मंथ का नाम है तो उससे पहले क्या आता है? I met him in January, ठीक है। ये मैं आपको पढ़ा चुका हूँ पिछली वीडियो में। जो भी आपके मंथ के नाम है उनसे पहले इन आएगा, ठीक है। हालांकि हम यहाँ पे बात कर रहे हैं आपके पॉइंट ऑफ टाइम की, ठीक है, पॉइंट ऑफ टाइम की। तो फोर तो यहाँ पे आएगा नहीं, ऑफ भी नहीं आ सकता, का के की या जनवरी को मिले थे, तो सही यहाँ पे जो कंडीशन बनती है वो डी की ही बनती है, हम जनवरी में मिले थे, ठीक है। चलिए चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन, चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन इलेवेंथ क्वेश्चन पे। इलेवेंथ है आपका she was going dash the airport, going dash the airport. अब देखते हैं अपने यहाँ पे क्या क्या ऑप्शन बन रहे हैं हमारे। फोर, She was going, वो जा रही थी कहाँ, एयरपोर्ट के लिए जा रही थी, ठीक है। बी बनता है टूवर्ड्स, एयरपोर्ट की तरफ जा रही थी, ठीक है। बाय, एयरपोर्ट के द्वारा जा रही थी, या फिर एयरपोर्ट से ऑफ का मतलब होता है अलग होना किसी चीज से, ठीक है, वो एयरपोर्ट से अलग होके जा रही थी। तो क्या से यहाँ पे सही सिचुएशन बनती है? तो यहाँ पे हम बात कर रहे हैं आपकी जो आपका PREPOSITION ऑफ प्लेस, ठीक है, PREPOSITION ऑफ प्लेस या फिर डायरेक्शन कह लीजिए। तो क्या यहाँ पे सही बनता है? ये बनता है आपका option B, she was going toward the airport, वो एयरपोर्ट की तरफ जा रही थी, ठीक है। यहाँ पे PREPOSITION ऑफ डायरेक्शन या फिर प्लेस का यूज होगा, ठीक है। चलते हैं हम अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे, ट्वेल्थ क्वेश्चन पे आ गए हम। The aeroplane took dash from the airport, the aeroplane took dash from the airport. हालांकि अगर आपने सेंटेंस यूज किया है या आपने मूवीज देखी हैं आप बता भी पाएंगे। एरोप्लेन क्या करता है? टेक ऑफ करता है, करता है ना टेक ऑफ। तो जाहिर सी बात है पास्ट में सेंटेंस है तो हो जाएगा took off. The aeroplane took off from the airport, ठीक है। ठीक है, चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे, चलते हैं थर्टीन क्वेश्चन पे। सिंपल सिंपल से सेंटेंस है, आप आराम से इसके आंसर दे सकते हैं। थर्टीन है, Seema is taking ball dash the box. Seema is taking ball dash the box. क्या आएगा यहाँ पे? अब देखते हैं, अपने ऑप्शन से चेक करते हैं। कई बार PREPOSITION में मतलब कुछ और भी निकल जाता है, ठीक है। देखिए ए है बॉक्स के लिए बॉल निकाल रही थी, नहीं भाई ऐसा नहीं हो सकता। Out, she is, Seema is taking ball out the box, ठीक है, तो ये भी हो सकता है, कंसिडर कर सकते हैं। सी है out of the box, Seema is taking ball out of the box, या फिर डी ऑन टू, या फिर ये जो बॉल को निकाल कर वो बॉक्स के ऊपर रख रही थी, ठीक है, या उसके ऊपर के लिए निकाल रही थी, तो ये भी नहीं बनता। आउट बनता है या फिर आउट ऑफ बनता है। Seema is taking ball out of the box या फिर आउट द बॉक्स, तो आउट द बॉक्स नहीं होगा, हमारा होगा आउट ऑफ द बॉक्स, ठीक है। दोबारा सुन लीजिए, किसी चीज को जब हम किसी चीज से निकालते हैं, ठीक है, तो हम वहां पे आउट ना यूज करके आउट ऑफ यूज करते हैं। Seema is taking ball out of the box, ठीक है। चलिए चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन फोर्टीन क्वेश्चन पे। बहुत सिंपल सा क्वेश्चन है। He jump dash the pool, he jump dash the pool. तो जो ही है, जो आपका प्रोनाउन है, कोई भी हो सकता है, वो, वो क्या है, वो मोशन में है, ठीक है, और उसने जंप लगाई है, मोशन में है, तो क्या यूज होगा यहाँ पे? मैंने आपको पिछली वीडियो में बताया था कि जब भी कोई चीज बाहर से अंदर की तरफ जंप कर रही है, यहाँ तो पता चल रहा है हमें मोशन में भी है, तो वहां हम यूज करते हैं इनटू का। She jumped into the pool, ठीक है, she jumped into the pool, ठीक है, तो इनटू PREPOSITION यहाँ पे यूज होगा। चलते हैं अपने लास्ट क्वेश्चन फिफ्टीन क्वेश्चन पे। फिफ्टीन है आपका, they are walking dash the hill.
They are walking dash the hill. क्या PREPOSITION यहाँ पे यूज होगा? फोर, अप, इन या ऑन टू। तो फोर का मतलब क्या होता है? के लिए। वो हिल के लिए वॉक कर रहे हैं? नहीं। वो ऊपर की तरफ जो हिल है उसके ऊपर वॉक कर रहे हैं, तो ये हो सकता है। इन हिल जो आपकी पहाड़ी है उसके अंदर वॉक कर रहे हैं? नहीं। ऑन टू का मतलब होता है जो इसके जो सरफेस है, ठीक है, जो उसके ऊपर है वहां पे वॉक कर रहे हैं। तो यहाँ पे जो करेक्ट ऑप्शन बनता है वो बनता है आपका B, they are walking up the hill, ऊपर की तरफ वो जा रहे हैं पहाड़ी पे। अगर यहाँ पे डाउन होता तो भी यहाँ पे सही होता, ठीक है। They are walking down the hill, ठीक है, वो पहाड़ी से नीचे की तरफ आ रहे हैं, ठीक है। तो गाइज ये थे आपके टोटल 15 क्वेश्चन। आई होप आपको अच्छे से समझ में आए होंगे। ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस कीजिए। देखिए यूट्यूब बहुत अच्छा माध्यम है पढ़ने का, लेकिन आप अपनी बुक से ज़रूर प्रैक्टिस कीजिए, ठीक है। बुक में जितनी भी आपको एक्सरसाइज मिलती है PREPOSITION की वो करिए, क्योंकि मेरा काम है आपको अभी एक्सरसाइज कराना। इस तरह से हो सकता है मिलते जुलते क्वेश्चन कोई सेंटेंस आपको एग्जाम में मिल जाए तो तभी आप इसका करेक्ट आंसर चूज कर पाओगे। क्यों? क्योंकि आपने प्रैक्टिस की होगी। तो ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस कीजिए, ठीक है। और गाइज अगर आपको सेशन अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और कमेंट करके ज़रूर बताना, ठीक है। चलिए, thank you so much guys.